नमबर 4, complete the following number series and read aloud, क्या करना है आपको, जो भी एक cloud के अंदर number लिखे हुए हैं, इनको simply आपको एक box में एक एक number लिखकर उसको complete करना है, जैसे 106 to 145, तो 106 से लिखना start करेंगे, 107 आगे आगे continue करते करते, यहां तक करते करते, यहां last में आपका आजाएगा 145, ठीक है, तो आपको simple counting लिखनी है, ऐसे यहां है 365 to 374, 365 से start करेंगे, और ऐसे complete करते करते, 374 last में आ जाएगा, then 431 to 440, तो 431 से start करेंगे, और last number आएगा 440, तो 748 to 757, 748 से start करेंगे, और continue करते करते लिखेंगे, यहां आ जाएगा, 757, और ऐसे ही 909 से start करेंगे, 918 तक, तो 909 से यहां से लिखना start करेंगे, और यह end हो जाएगा, यहां 900 return पहले से लिखा हुआ है, ठीक है, तो यह वाला question आप लोगों को अपने आप book में ही करना है, ठीक है, एकदम simple question है, इसमें कुछ नहीं करना है, केवल counting लिखनी है, तो यह मैं आपको करके अभी नहीं दिखा रही हूँ, आप लोगों को खुद से यह A part, B, C, D and E part, book में अपने आप ही complete करना है, book में ही करना है, copy में नहीं लिखना है, ठीक है, now question number 5, write each numeral as a sum of hundreds, tens and ones, बहुत simple question है, जो number हमें यहां दिया है, उसमें हमें अलग-अलग बताना है कि कितने hundreds हैं, कितने tens हैं, और कितने ones हैं, यसे A part में देखो करके दिखाया है, 579, तो इसमें 500, 7, tens and 9, ones, ठीक, हमें आगे क्या करना है, 896, 896 में कितने hundreds हैं, 8, how many tens, 9, and how many ones, 6, now next one, 400, 2, how many hundreds, 4, how many tens, 0, and how many ones, 2, now last part, 973, how many hundreds, 9, how many tens, 7, and how many ones, 3, ठीक, तो आज के लिए आप लोगों को question 5 तक ही करना है, question 4 आप लोगों को अपने आप से करना है, और यह सारे questions book में ही रहने देने हैं, copy में नहीं लिखना है, ठीक है?